नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका क्रेजी क्रिप्टो मिंटू में। देखिए साहब, सीजे Binance, मैंने कहा था ना ड्रामा है, टोटल ड्रामा है, और वही हुआ। लेकिन एक चीज़ यहाँ ये क्लियर हो गई कि कहीं ना कहीं देखिए जो बड़े-बड़े लोग हैं ये cryptocurrency को वो कहते हैं कि हंड्रेड परसेंट चला रहे हैं और अपने हिसाब से ही सब कुछ कर रहे हैं। देखिए पहले मार्केट को क्रैश कराया, ठीक है, खुद बाइंग की होगी दबा के, क्यों? उन्हें तो सारी चीज़ें पता थी उन्हें करना क्या है। लेकिन यहाँ क्या है, छोटा इन्वेस्टर हमेशा मारा जाता है। पैनिक सेलिंग कराई और इन्होंने दबा के बाइंग की। और अब क्या हुआ है, देखिए मार्केट रिकवर कर रहा है। उसकी वजह क्या है, खबर निकल के आ रही है कि Binance जो है F T X dot com को एक्वायर कर रहा है, यानी कि खरीद रहा है, कब्जा कर रहा है, जो मान लीजिए। तो अब तुम्हें खरीदना था उसको F T X dot com को, तो भाई इतना ड्रामा क्यों किया, क्यों मार्केट की ऐसी तैसी कराई? तो यहाँ पर क्या है, फिर वो कहते हैं cryptocurrency पे विश्वास कितना, किस हद तक किया जाए, यानी कि सारा का सारा तो गेम यही लोग खेलते हैं। हम लोग सिर्फ इसी इंतजार में रहते हैं कि शायद सब कुछ ब्लॉकचेन है तो सब कुछ फेयर है। कहाँ फेयर है भाई, जीता जागता सबूत सामने है। तीन दिन ये दबा के लड़े हैं, मार्केट की ऐसी तैसी कराई, और अब आज उन्होंने क्या कहते हैं सारा ड्रामा सब क्लियर कर दिया। भाई आपको ये खरीद बेच नहीं करना था तो फिर एक चीज़ बताइए, आराम से बैठ के कर लेते, तसल्ली से कर लेते, मार्केट को क्यों क्रैश, क्रैश कराया? तो भाई ये है ड्रामा पूरी तरीके से जो बड़े लोग खेलते हैं। और पिसता कौन है, मैं पिसता हूँ, आप पिसते हैं, और हमारे जो भाई हैं वो पिसते हैं इन बड़े-बड़े लोगों के ड्रामों में। अब यहाँ पर देखिए सीजे Binance का बावन मिनट पहले का ट्वीट है, this afternoon F T X asks for our help, there is a significant liquidity crunch to protect users, we signed a non binding L O I intending to fully acquire F T X dot com and help cover the liquidity crunch. ये लीजिए साहब, यही ड्रामा तुम्हें पहले करना था तो पहले कर लेते यार, खामखा लोगों का बर्बाद कर दिया। अब ये ट्वीट ट्वीट खेलना, अब देखिए अब, अब ट्वीट कर रहा है, सब सेफ है, यानी स्टे सेफ हो। अब ये सैम बेकम ने देखिए लगातार ये सारे इतने सारे ट्वीट किए हैं, एक आपके लिए पढ़ देता हूं। Hi, I have a few announcement to make. Things have come full circle and F T X dot com a first and last investor are the same. We have come to an agreement on the strategic transaction with Binance for F T X dot com pending D D etcetera जो भी है। अब इनके दबा के ये सारे ट्वीट ट्वीट चल रहे हैं। अब यार वही है ना, सारी कहानी सब निकल के वही आती है कि तुमको जब यही सब करना था तो भाई इतना ड्रामा क्यों किया, इसकी ज़रूरत क्या थी। अब इसमें एक आम इन्वेस्टर मारा गया, उसने कुछ पैनिक में बेचा कुछ, भाई पैनिक में ही बेचेगा जब इतने बड़े बड़े लोग लड़ रहे हैं तो। लेकिन इन्होंने क्या करा, पीछे से जाके हाथ मिला लिया। भाई यही तो हुआ है, क्या हुआ, दिखावे के लिए लड़ाई थी ये सारी, इसका मतलब। तो साहब ये हो गया है इनमें। बाकी मैं डिटेल में इसका जो है आपको दोपहर में वीडियो देता हूँ, आखिर इन्होंने क्या और खिचड़ी पकाई है। बाकी फ़िलहाल आपके लिए देखा जाए तो एक गुड न्यूज़ है कि अब मार्केट में एक जो टेंशन था, एक जो फियर था, वो अगर ये सच है और सही रहता है सब कुछ, तो देखिए मार्केट का फियर ख़त्म हो जाएगा। कल मिला के थोड़ा मार्केट ट्रैक पे आ सकता है। और अगर मार्केट अब थोड़ा ट्रैक पे आएगा तो देखिए रेट थोड़ा बहुत तो अच्छा थोड़ा सा बढ़ेगा। लेकिन ये कहीं फिर कोई ड्रामा ना करें तो। अगर इन्होंने ये है ठीक है डील कोई कर रहे हैं कि भाई अब FTX को जो है पूरी तरीके से Binance एक्वायर कर रहा है, तो ठीक है, ये सारा ड्रामा था ही इसी के लिए, क्योंकि Binance को यही करना था तो वो उसने किया। अब अगर ये ख़त्म हो रहा है ड्रामा तो कुल मिला के मार्केट कहीं ना कहीं एक अपने अच्छे मोमेंटम में आ सकता है। तो चलिए थोड़ा सा मार्केट देख लेते हैं क्या हाल है, क्या इस खबर का कितना इंपैक्ट आया है मार्केट पर। तो देखिए साहब, मार्केट पर इंपैक्ट साफ साफ नजर आ रहा है। हम जो है कॉइन मार्केट कैप पर आ गए और देखिए मार्केट कैप अपना वन ट्रिलियन को देखिए फिर से छू गया है, वन ट्रिलियन से ऊपर चला गया है। बीटीसी देखिए बीस हज़ार दो सौ तेईस पर चल रहा है, इथेरियम जो है पंद्रह सौ उनतालीस पे चल रहा है। हम एक बार बीटीसी को चेक कर लेते हैं। देखिए प्राइस बढ़ा है और ठीक ठाक जो है अभी एक आवर का देखिए चार्ट देख रहे हैं तो ठीक है, दो परसेंट के आसपास अभी बढ़ा है। तो कुल मिला के अगर ये सिचुएशन अच्छी रहती है तो बहुत अच्छी बात है। और मैं अगर आपको शिबा इनु का बताता हूँ, देखिए शिबा इनु में भी लगभग जो है तीन परसेंट के आसपास जो है प्राइस ऊपर गया है। और बीएनबी के प्राइस में देखिए एक अच्छा खासा उछाल आया है, लगभग चौदह परसेंट का उछाल आया है। तो वो तो आना ही था, क्योंकि भाई खबर ही इतनी बड़ी है कि भाई एक एक्सचेंज को आपने डरा धमका के एक्वायर कर लिया, कब्जा कर लिया। एक्वायर नहीं, इसको यही कहेंगे कब्जा कर लिया। तो आपने डरा धमका के उसको कहता है लाचार कर दिया, तो भाई वो क्या करेगा, वो तो सरेंडर करेगा ही करेगा। तो भाई ये था वो कहते हैं चाइनीज का एक तरह से गेम प्लान, जिसमें FTX फंसा और आज ये कहानी यहाँ पर चलो कुल मिला के दी एंड हो रही है। अच्छी बात है, हम तो कहते हैं मार्केट के लिए अच्छा है, जो कुछ हुआ जैसा हुआ वो एक ठीक है, लेकिन मार्केट के कुल मिला के अच्छा है कि जो फियर था वो अब फियर मार्केट से एक तरह से ख़त्म हो रहा है। बाकी और डिटेल जो है मैं आपको दोपहर के वीडियो में देता हूँ। चलिए एक बिटगर्ट का और देख लेते हैं कि आखिर बिटगर्ट में क्या कोई वो जो हम अनाउंसमेंट देख रहे थे, क्या ऐसी कोई अनाउंसमेंट आ रही है क्या? देखते हैं क्या जो वो अनाउंसमेंट ऐसी कुछ थी है, है क्या अभी? ये इन्होंने कोई एक पार्टनरशिप की है, हाँ, वेफी ऑफिशियल के साथ लॉन्च ए स्टेकिंग प्रोग्राम, कोई स्टेकिंग प्रोग्राम का इन्होंने कोई ये किया है। अब दो घंटे पहले का ट्वीट है, एक आठ घंटे पहले का इन्होंने ट्वीट डाला है। पार्टनरशिप का ये भी बिट्स स्टैक डॉट कॉम के साथ, a professional blockchain infrastructure and non chain data provider in web three. चलिए वेब थ्री के लिए अगर ये कुछ कर रहे हैं तो अच्छी बात है, क्योंकि देखिए आगे वेब थ्री का ही जमाना है, तो वेब थ्री के लिए अगर इन्होंने किसी से पार्टनरशिप की है तो ये एक अच्छी बात है, ठीक है। और देख लेते हैं और इन्होंने कोई पार्टनरशिप या कुछ और ऐसा कुछ किया है क्या? हाँ, एक और पार्टनरशिप है कोई Gagan Gagarin world to integrate Bitgert chain. Gagarin is the expert launch pad for in incubating project and launching IDO. ये कुछ समझ में नहीं आया ज़्यादा कि आखिर उन्होंने किस संबंध में क्या करेगा। चलिए जो भी है, एक लॉन्च पैड है जिसके लिए इन्होंने एक और पार्टनरशिप की है। हाँ, एक पार्टनरशिप और भी है इनकी पांडा इकोसिस्टम के साथ। तो ये पांडा के साथ हो गई और एक नौ घंटे का एक और है बिटजेन वॉलेट के साथ भी एक पार्टनरशिप की है। Meet the next generation web three wallet Bitgen is a non custodial multi chain crypto web three wallet with no seed phrase. Okay, तो कुल मिला के ये अच्छी चीज़ है। और और भी देखते हैं कोई पार्टनरशिप है क्या इनकी। एक हाँ एक और है ये Bera sign Sandsex to launch a blockchain base DocuSign on Bitgert chain. एक सेंट सेक्स के साथ भी ऐसा उन्होंने कुछ किया है अपना। और नाबॉक्स गाइड ये भी कुछ किया है। अब तो खैर ज़्यादा फिर हम तीन दिन पीछे पहुंच गए। तो कुल मिला के देखिए जिस न्यूज़ को हम देख रहे थे, जो इन्होंने अनाउंसमेंट किया था कि हम जो है आ, वो टीयर वन एक्सचेंज वाली न्यूज़ तो अभी नहीं है वो, हम उसी के इंतजार में हैं और वही यहाँ देख रहे थे, वो चीज़ नहीं दिखाई दी है। कुल मिला के हाँ पार्टनरशिप की है, कहीं ना कहीं टीम तो देखिए लगी हुई है, टीम ये कह सकते हैं टीम एक्टिव है, टीम अपना काम कर रही है। तो हो सकता है मे बी बहुत जल्दी हमें वो चीज़ देखने को मिलेगी और हम उसी के इंतजार में भी हैं, आखिर वो टीयर वन एक्सचेंज कौन सा है। चलिए यहाँ पर हम उसका और देखते हैं प्राइस बिट डाओ का, उसका क्या हुआ, क्योंकि उसका भी इसके FTX की वजह से प्राइस डाउन जा रहा था। चलिए कॉइन मार्केट के ऊपर एक बार उसका प्राइस और देखते हैं। तो देखिए अब हम आ गए हैं वही बिट डाओ जो टोकन था, ये भी कहीं ना कहीं FTX के चक्कर में फंस गया था और इसका भी काफ़ी अच्छा खासा देखिए प्राइस नीचे तक गया था। अब लेकिन जैसे ही मार्केट के हालात सुधरे हैं, जैसे ही ये एक तरह से मामला सुलझा है, वैसे ही देखिए इसका प्राइस भी कुल मिला के थोड़ा सा अब सही है, बेशक अभी थोड़ा डाउन है, लेकिन आप देख रहे होंगे ग्राफ 24 घंटे का मैं आपको दिखा रहा हूं, तो उसमें देखिए अपवर्ड ही है। तो कहीं ना कहीं वो कहते हैं पूरे मार्केट पे जो है इम्पैक्ट जो पड़ रहा था वो कुल मिला के अब सुधर गया है। सोलाना का देखते हैं कि सोलाना भी इसी चक्कर में फंसा हुआ था, तो देखिए सोलाना का भी जो है अच्छा खासा प्राइस ऊपर चला गया है, जो एक बार को आपका ये मान लीजिए ये 26 तक चला गया था, 25, 24, 25, 26 तक चला गया था डॉलर तक, और वो अभी जो है आपका फिर दोबारा से एक तरह से 28, एक तरह से 29 डॉलर के आसपास पहुंच गया है। बेशक अभी थोड़ा सा नीचे है, लेकिन फिर भी जो है कुल मिलाकर रिकवरी हो रही है। तो देखिए यहाँ 100 की एक बात जो निकल के आई वो यही निकल के आई कि देखिए साहब ये बड़े लोग हैं, कुछ भी कर सकते हैं, सारी वो कहते हैं पावर या चाबी जो है इनके हाथ में है।
हम लोग बेहतर है कि अपने प्रॉफिट और अपने बारे में सोचें, ना कि किसी कॉइन के साथ दिल लगा के बैठें। देखिए, मैं बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड इसीलिए बोलता हूं कि बेहतर होगा कि हम अपने बारे में, अपने प्रॉफिट के बारे में सोचें, ना कि किसी कॉइन से दिल लगा के बैठें। आप किसी भी कॉइन को सेफ मत मानिए। अब यहां पर आप बताइए, क्या FTX token क्या खराब था? नहीं था ना। क्या लूना पहले खराब था? नहीं था। क्या सोलाना आज खराब था? नहीं था। क्या बिट डाओ खराब था? नहीं था। लेकिन क्या है, सब खराब हो गए। क्यों? बड़े लोगों ने गेम खेला। तो आप कैसे इस चीज को यकीन करेंगे कि कौन सी करेंसी सेफ है? तो भाई अगर क्रिप्टो में रहना है तो आपको रिस्क हंड्रेड परसेंट हमेशा अपने दिमाग में रखना पड़ेगा। आप ये नहीं कह सकते कि यही करेंसी हमारी बिल्कुल सेफ एंड सुरक्षित है, इसके साथ कुछ नहीं हो सकता। सब कुछ हो सकता है, बेशक ब्लॉकचेन सिस्टम है, लेकिन यहाँ हो सब कुछ सकता है। आपका 50 लाख का कॉइन 50 पैसे का भी हो सकता है, ये बात ध्यान रखिए। यहाँ कुछ भी हो सकता है, क्योंकि सारा गेम क्रिप्टो में बड़े लोगों का चलता है। आपने जीता जागता उदाहरण ये FTX, Binance और ये बिट डाओ आपने देख लिया, सारा ये ड्रामा आपके सामने था। मार्केट को इन्होंने आंखों के सामने बिठा दिया, गिरा दिया, और आज पीछे से जाके दोनों ने हाथ मिला लिया, अब मार्केट सही हो गया। तो ये सब बड़े-बड़े लोगों के गेम हैं। तो आप इन चीज़ों को जितना अच्छी तरह समझ लेंगे उतना ज़्यादा बेहतर रहेगा, वरना भाई आपकी बर्बादी कोई नहीं रोक सकता। अगर आप यही सोच के रह-, बैठे रहेंगे कि नहीं कॉइन बहुत अच्छा है, ये हमेशा ऊपर जाएगा, कोई भरोसा नहीं है। मैं तो बहुत क्लियर कट इसीलिए बोलता हूँ कि कोई भरोसा नहीं है। आपको cryptocurrency में रहना है तो हंड्रेड परसेंट रिस्क को दिमाग में बैठाइए कि आपका पैसा किसी भी दिन जीरो हो सकता है। तो चलिए फिर मिलते हैं इसके अपडेट के साथ, और दूसरा अपडेट जो भी क्या निकल के आता है वो मैं आपको एक डेढ़ बजे दोबारा देता हूं, क्योंकि अब ये एक आध दिन तो ये सब चलेगा। तो देखते हैं इन्होंने क्या खिचड़ी पकाई है। तो चलिए मिलते हैं फिर डेढ़ बजे। नमस्कार।